नमस्कार, मैं विकास आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ हमारे इस विशेष कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। दोस्तों, स्वस्थ विचार एक ऐसा कार्यक्रम जहाँ आपको असाध्य से असाध्य रोगों से छुटकारा दिलाने का प्रयास किया जाता है आयुर्वेद के माध्यम से, और इसमें हमारा मार्गदर्शन करते हैं गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। तो आइए उनका स्वागत करते हैं और कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। गुरुजी नमस्कार।
नमस्कार।
गुरुजी, आजकल कई जगह सुना जाता है और आजकल देखा भी जाता है कि कैंसर का रोग कई लोगों को पीड़ित कर चुका है, कई लोग इससे पीड़ित हैं कैंसर के रोग से। मैं ये जानना चाहता हूं कैंसर का रोग होता क्या है और क्यों होता है?
देखिए बेटा, कैंसर हमारे खान पान से बड़ी तेज़ी से फैलता जा रहा है। आजकल हम आर्टिफिशियल खाना, चीनी, चाय और कॉफ़ी पे ज़्यादा ज़ोर दे रहे हैं और एक कैंसर की सबसे बड़ी जड़ें हैं। चीनी में जो केमिकल है, ये अंदर जाके खून के अंदर ऐसे एक किस्म का असर करता है जैसे आप सब्जी को छौंक लगाते हैं, ऐसे खून के अंदर जाके इन्फेक्शन पैदा करता है। आर्टिफिशियल चीज़ें जो हैं, इनसे हमारा लीवर, पैंक्री, पित्ता, गुर्दा, इस पे बहुत बुरा असर पड़ रहा है और दिन दुगने रातें चौगुने चीज़ें बढ़ती जा रही हैं। एलोपैथिक सिर्फ इतना काम करती है कि जहाँ पे आपको तकलीफ हो उस अंग को सुन कर दे। किसी रोग को काटने की दवाई नहीं है इनके पास, पूरे संसार के अंदर नहीं है। शरीर को सुन करके फिर उसके बाद उसका बिजनेस शुरू हो जाता है। उसका टाइम होता है कि इतनी देर के लिए दवाई असर करेगी, इसके बाद फिर लेनी पड़ेगी। जब उस दवाई को लेते हैं तो आदमी सोचता है मैं ठीक हो गया। कीमोथेरेपी कर रहे हैं, कहते हैं मैं ठीक हो, ठीक नहीं होते। ये रोग दब जाता है और धीरे धीरे अंदर से बढ़ता जाता है। जहाँ पे रोग और उस अंग को सुन कर देते हैं। कैंसर एक किस्म का खून का पॉइजन है। जैसे आपको कहीं चोट लग गई और वहाँ का खून खराब हो गया तो वो तो चोट वाले में पस पड़ के बाहर निकल जाता है, वो सफ़ेद रंग का बन जाता है, पस बन गया। जब खून के अंदर कैंसर बनता है, किसी अंग पर कैंसर बनता है तो वहाँ उसका रंग काला होता है, वो सफ़ेद नहीं होता और उसको निकलने का रास्ता नहीं है। अब वहाँ पे जो भयंकर दर्द होता है उसको हम कैंसर बोलते हैं। अब इसको सुखाने के लिए एलोपैथिक में कोबरे सांप का जहर मरे हुए पशुओं की हड्डियों के चूरे से उसको सुन किया जाता है, उसको निकाला नहीं जाता।
क्योंकि निकालने का उनके पास कोई रास्ता ही नहीं है, कोई दवाई नहीं है। परंतु आयुर्वेद में इस रोग के ऊपर सबसे ज़्यादा दवाई है। स्वास्थ्य उपचार में प्रतिदिन आठ दस मरीज कैंसर के आते हैं। किसी के पेट में कैंसर आंतों में है, किसी के लीवर में है, किसी के फेफड़े में है, किसी के गुर्दे में है और किसी के औरत के यूट्रस में है। कैंसर चाहे किसी भी भाग में है, इसकी दवाइयाँ खाने की भी हैं, तेल लगाने की भी हैं और दवाइयाँ पीने की भी हैं। जैसे हम नींबू को काट करके नींबू दानी में उसका रस निचोड़ देते हैं, छिलका लग रहता है, ऐसे हम खून को अंदर से साफ कर लेते हैं इन दवाइयों से। जो खून काला पड़ चुका है उसको फिल्टर करके जो गंदा है उसको टट्टी पेशाब के रास्ते बाहर निकाल देते हैं और जो साफ है दोबारा शरीर में भ्रमण करना शुरू करता है। आज जो चालीस साल की उम्र में, तीस साल की उम्र में, पचास साल की उम्र में मर रहे हैं, ये सब हमारी एलोपैथिक दवाइयों की देन है। यदि हम आयुर्वेदिक दवाइयाँ खाएं, अपने खान पान रहन सहन पे, पहनावे पे कंट्रोल करें, तो किसी की मृत्यु 120 साल से पहले नहीं है और किसी को किसी किस्म का रोग नहीं है।
बिल्कुल गुरुजी, चर्चा को जारी रखेंगे। तो दोस्तों, अभी फिलहाल वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। देखते रहिए हमारा खास कार्यक्रम स्वस्थ विचार। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। गुरुजी, हमने अक्सर सुना है कैंसर उन लोगों को होता है जो मादक पदार्थों का सेवन करते हैं, क्या कितना हद तक ये सही है?
देखिए, सही है भी नहीं भी है, ये दोनों बातें हैं इसमें। जब आप किसी भी ऐसी चीज़ को मुंह में डालते हैं जिससे आपके अंदर की त्वचा फट जाती है, वहाँ पे एक हिस्सा सेप्टिक हो जाता है, तो इसमें गुटखा है, खैनी है, जैसे इनसे फटता है ऐसे चीनी से ही फटता है। आप चीनी मुंह में रख के थोड़ी देर चूसें तो एक तो आपकी जीभ मोटी पड़ जाती है, गले में खुश्की बड़ी पैदा करती है और जलन पैदा होती है। यही अंदर जाके काम करती, सबसे ज़्यादा नुकसान चीनी से है। एक चम्मच चीनी यानी समझो आप पाँच ग्राम चीनी को पचाने में हमारे लीवर को छः घंटे काम करना पड़ता है। छः घंटे में पूरी पचती नहीं है। और गुड़ पचास ग्राम भी जो है दस मिनट के अंदर बिल्कुल साफ बन जाता है, खून में मिल जाता है जाके, कोई नुकसान नहीं होता। और ये चीनी लीवर, पैंक्री, पित्ता और गुर्दे में इतना बुरा असर डालती है कि पूछिए मत। जैसे बारिश ना होने पे ज़मीन फट जाती है, ऐसे चीनी से जहाँ जहाँ इसका असर पड़ता है वहाँ की जगह जल जाती है। जहाँ पे कोई अंग जल जाता है उसमें कितना भयंकर दर्द होता है, और वहाँ पे जब ऑक्सीजन की कमी आ जाती है तो बजाय वो जख्म भरने के वो बढ़ना शुरू हो जाता है। आजकल सबसे ज़्यादा जो कैंसर फैलता जा रहा है उसका then है एसी। एसी में जो अमोनियम गैस होती है ये ऑक्सीजन की जगह ले रही है। एसी में, फ्रिज में अमोनियम गैस भरी जाती है जिससे ठंडा करते हैं, और ये गैस अंदर जाके उसके ऊपर एक किस्म का पॉइजन पैदा करती है, और फिर वो खून साफ नहीं होता। हमारे खून को चलाने के लिए ऑक्सीजन काम करती है। ऑक्सीजन एक ऐसी देन है कुदरत की जो हमें मोल खरीदनी नहीं पड़ती। पेड़ पौधों से जैसे हम सांस छोड़ते कार्बन डाइऑक्साइड, ऐसे पेड़ पौधे जो हैं ये ऑक्सीजन छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड खाते हैं। जब हमें प्योर ऑक्सीजन असली मिल रही है तो हमें कोई रोग नहीं है, परंतु जब ऑक्सीजन की जगह पे हमें अमोनियम गैस मिल रही है तो हमें रोगों की भरमार भी मिलती जा रही है। आज कैंसर, एड्स, एक्जिमा, सोराइसिस, गठिया जो तेज़ी से फैलता जा रहा है, इसमें सबसे बड़ी then AC की और फ्रिज की है। जब हम फ्रिज नहीं होते, मटके का पानी पीते थे, इतने रोग भी नहीं होते थे। और जब से फ्रिज का प्रचलन ज़्यादा हुआ, एसी का प्रचलन ज़्यादा हुआ, उस दिन से कैंसर, एड्स, एक्जिमा, सोराइसिस, सांस का रोग, गठिया दिन दुगुने रातें चौगुनी बढ़ना शुरू हो गया।
मेरा नाम स्नेहलता है, प्रताप नगर में मैं रहती हूँ। मेरे को लेडीज़ प्रॉब्लम होने की वजह से मेरे हस्बैंड, मेरी जिठानी, मेरी दुरानी तीनों मेरे को लेके गए जीवन हॉस्पिटल में। जीवन हॉस्पिटल में चेक करवाया तो उसमें मेरे को रसोली और कैंसर यूट्रस के अंदर दोनों चीज़ें निकल बताई। फिर मेरे को घर ले आए। घर ले आने के बाद हेमराज हॉस्पिटल ले गए। हेमराज हॉस्पिटल में उन्होंने सिटी स्कैन वगैरह किया। सिटी स्कैन होने के बाद उन्होंने बताया कि इसकी जड़ें फैल चुकी हैं, इसको तुरंत इसका ऑपरेशन होगा। फिर उन्होंने तुरंत ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के बाद भी अंदर कीटाणु थे, जड़ें भी थी और इन्फेक्शन वगैरह भी था।
तो फिर ऑपरेशन होने के बाद चार महीने बाद मैंने सिकाई कराई। सिकाई मैंने मेडिकल से कराई। सिकाई होने के बाद मेरे को बहुत परेशानी रही। ब्लड मेरा जाता रहा, ब्लड रुका नहीं बिल्कुल भी। और उसके बाद मेरी बहन, मेरी सिस्टर रोहिणी में रहती है, गीता कुमारी है, उसने गुरुजी का एक प्रोग्राम देखा, फिर उसने मेरे को आकर बताया, फिर मेरे को ज़बरदस्ती लेके गई मेरे घर घर से। सबसे थोड़ी सी गुस्सा भी हुई, घर वाले भी थोड़े गुस्सा होने लगे भी इसको कहाँ लेके जा रही है। उसके बाद भी वो लेके गई कि इसकी जिम्मेवारी मेरी है, आपने बहुत इलाज करा लिया, सब कुछ करा लिया, अब ज़रा मेरे को ले जाने दो। इसलिए वो मेरी मेरी छोटी सिस्टर गीता वो मेरे को लेके गई गुरुजी के पास। एक रात मेरे को उसने अपने घर पे रखा, अगले दिन फिर वो लेकर आई मेरे को और गुरुजी के पास लेकर आई। खाली पेट आना था इसलिए मैं खाली पेट आई। और गुरुजी ने नब्ज़ पकड़कर ही बता दिया कि आपको कैंसर का इन्फेक्शन है, आपके अभी भी कीटाणु हैं। फिर मैंने बताया कि गुरुजी इस इस तरीके से मैंने अपनी पूरी कहानी बताई और मैं 28 अप्रैल को दवाई लेके गई। उसके बाद उन दवाई खानी स्टार्ट की मैंने। मेरी इतनी हालत बुरी थी बहुत ही ज़्यादा कि मेरे को ये स्कूटर में डालकर लेकर आए। तो एक हफ्ते के बाद ही मेरे को काफ़ी आराम मिला। धीरे धीरे मैं चलने लगी, खाने पीने भी लगी। फिर मैंने दवाई पूरी ख़त्म करने के बाद फिर मैं दोबारा आई, फिर दोबारा उन्होंने दवाई दी, काफ़ी आराम रहा मेरे को। अब मैं पंद्रह दिन से थोड़ा सा बुखार हो गया था मेरे को। बुखार की वजह से मेरे को बता रहे थे कि कोई वायरस का बुखार है, कोई इस तरीके से बुखार चल रहे हैं। तो मैं हॉस्पिटल गई, हॉस्पिटल में उन्होंने मेरा ग्लूकोज वगैरह चढ़ाया और इंजेक्शन वगैरह लगाए। उसके बाद उन्होंने मेरे टेस्ट किए सारे, ब्लड टेस्ट हुआ, एक्सरा हुआ और अल्ट्रासाउंड वगैरह हुआ। उसमें मेरा पूरा नॉर्मल आया कि आपका तो कैंसर बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। फिर डॉक्टर भी मेरे से पूछने लगे कि ये कैसे हुआ। फिर मैंने बताया कि, कि मैंने एक गुरुजी की दवाई खाई थी, इसीलिए मेरे को काफ़ी आराम मिला। इस टाइम मैं तो सिर्फ बुखार से परेशान।
हमने जिस भी रोग को देखना वो नाड़ी परीक्षण से देखना है। नाड़ी परीक्षण का नियम है कि रोगी को नाड़ी परीक्षण कराने से 12 घंटे पहले खाना पीना छोड़ देना पड़ता है। यहाँ तक कि 12 घंटे तक पानी की बूंद भी नहीं पीते। जैसे कल हमने नाड़ी परीक्षण कराना है तो आज रात को 10 बजे खाना पीना बंद कर देंगे, दातन कूड़ा करके पेट भर के पानी पी लेंगे। उसके बाद एक काले वाली इलायची बड़ी जो होती है मसाले में पड़ती है, या तो साबुत मुंह रख के चूसे या छिलका चूसे या इसके बीज चूसे, तो हमें ना प्यास लगेगी ना कोई तकलीफ होगी। सुबह जब नाड़ी परीक्षण किया जाएगा तो एकदम बताएगा कि किस हिस्से में क्या रोग है।
और दो सेकंड से ज़्यादा टाइम नहीं लगता। दो सेकंड में जैसे कंप्यूटर में नंबर दबाने से स्क्रीन पे वही नंबर आ जाता जो आपने दबाया, ऐसे नब्ज दबाने से जहाँ पे जो रोग है वो नब्ज बता देती है। उसके अनुसार दवाई दे के, दवाई खाने के पंद्रह बीस सेकंड में वो दवाई अपना अंदर असर कर जाती है। और इतना असर करती है कि रोगी अपने मुंह से बोलना शुरू करता है कि एलोपैथिक दवाइयाँ दे के सुनगी तो शरीर में होती थी, कमजोरी महसूस होती थी, परंतु इससे कमजोरी महसूस नहीं हुई, इससे तो शरीर में और चुस्ती आई है। क्योंकि हमारे जहाँ हम जन्म लेते हैं वहाँ के पेड़ पौधे, जड़ी बूटियाँ, वहाँ का अनाज, वहाँ का जलवायु, यही हमें सब रोगों से मुक्ति करा देता है। जहाँ पे हम जन्म लेते हैं वहाँ के पेड़ पौधे, जड़ी बूटियाँ, रहन सहन और खान पान, इसमें हर एक रोग का उपचार है।
बिल्कुल गुरुजी, बात करें अगर कैंसर पीड़ित व्यक्ति की तो डॉक्टर भी पता नहीं लगा पाते शुरुआती दौर में कि कैंसर कैसे हुआ या क्यों हुआ। हम यही जानना चाहेंगे कि कैंसर पीड़ित व्यक्ति कैसे पता लगाए कि मुझे कैंसर है।
देखिए, जिस व्यक्ति को किसी भी अंग में कहीं भी कैंसर हो गया, उस अंग में हमेशा उसको दर्द रहता है। दवाई खाने के बावजूद भी वो दर्द पूरा मिटता नहीं है। हमेशा वहाँ पे जैसे गिल्ले कपड़े में आग लगाई जाती है, कपड़ा सूखता जाता है, जलता जाता है, ऐसे वहाँ दर्द बढ़ता ही जाता है। जब दवाई लेने के बावजूद भी वो दर्द मिटता नहीं है, बढ़ता ही जाता है। थोड़ी देर के लिए दवाई का असर होता है, सुन्न होता है, फिर दर्द बढ़ जाता है। फिर वो खून टेस्ट करते हैं, एक्सरा लेते हैं, एमआरआई करते हैं, सीटी स्कैन करते हैं। जब वहाँ पे खून का असर मिलता है कि यहाँ पे खून गाढ़ा हो गया, कैंसर है, तब जाके वो डिक्लेयर करते हैं। परंतु स्वस्थ विचार में, नाड़ी परीक्षण में जहाँ पे आपको कैंसर है, चाहे एड्स है, चाहे एक्जिमा है, चाहे सोराइसिस है, चाहे गठिया है, कोई भी रोग है, वो नब्ज दो सेकंड में उगल देती है कि यहाँ पे इसको तकलीफ है। और उसके अनुसार जो हमने दवाइयाँ बनाई हैं, उस दवाई को उस रोगी को खिलाया जाता है, पीने की पिलाई जाती है। और उसके बाद हम कहते हैं कि आप तीन घंटे तक आप रेस्ट करें, तीन घंटे के बाद आएंगे, फिर हम आपको बताएंगे कि आपको कितना आराम है कितना नहीं है, फिर आप भी बोलेंगे। तो दवाई खिलाने के तीन घंटे बाद फिर एक्यूप्रेशर किया जाता है। एक्यूप्रेशर वो शक्ति है, जैसे हमारे पास आधी इंच का पानी आ रहा है किसी पाइप में और उसके प्रेशर को हम बढ़ा देते हैं, आधी इंची को हम एक सूत कर देते हैं, तो एक सूत में जैसे उस पानी का प्रेशर दूर तक जाता है, ऐसे जब एको प्रेशर करते हैं, जहाँ पे वो खून जमा है या कोई नस ब्लॉक होगी या कोई रुक गया, वहाँ पे उसको प्रेशर से हटा देते हैं। और फिर कुछ तेल है हमारे पास, उन तेलों की मालिश कराई जाती है। जैसे आपको भयंकर किसी अंग में इतनी भयंकर दर्द हो रही कि उस आप अंग को हिला नहीं सकते, तो इस तेल की मालिश करने से अंग आपका जैसे रबड़ जैसे मर्जी उसको घुमा लें वो टूटती नहीं है, ऐसे हमारे अंग घूमना शुरू हो जाते हैं। जिस साइड को अंग घूमता है उसको आराम से घूम जाता है, कोई परेशानी नहीं पैदा होती। जबकि एलोपैथिक दवाइयाँ खा के अंग तो सुन्न हो जाएगा, परंतु अंग खुलता नहीं है। आजकल जिनको ज़्यादा एलोपैथिक दवाइयाँ खिलाई जाती है, चाहे पेन किलर खिलाएं चाहे स्टेरॉइड खिलाएं, उनके अंग सुन्न हो जाते हैं और अंग सिकुड़ना शुरू हो जाते हैं। तो इनका काम क्या है कि उस अंग को सुन्न कर दे, जहाँ पे खून का दौरा जितना चाहिए उसको कम कर दे, नसें जो अपने आकार के उसको सिकोड़ दे। ये काम है एलोपैथिक दवाइयों का। परंतु आयुर्वेद में जो हम दवाइयाँ बनाते हैं इससे किसी अंग को सुखाते नहीं हैं। यदि कोई अंग सिकुड़ चुका है तो उसको फिर दोबारा फैला देते हैं, अपने आकार में लाते हैं। अब जैसे थोड़ी देर के लिए आप लेके किडनी में डायलिसिस करना शुरू कर दिया, डायलिसिस करने के बाद रोगी को 24 घंटे में 100 ग्राम से ऊपर पानी नहीं पीने को देते, उससे किडनी और ज़्यादा ख़राब होती है। किडनी को स्वस्थ रखने के लिए पानी की मात्रा अधिक अधिक देनी पड़ती है और किडनी कभी भी ख़राब होगी तो आपके कम पानी के पीने की वजह से ख़राब होगी।
बिल्कुल गुरुजी, चर्चा को जारी रखेंगे। कैंसर के और क्या-क्या उपचार हो सकते हैं इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन दर्शकों, फिलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। देखते रहिए हमारा खास कार्यक्रम स्वस्थ विचार। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। गुरुजी, ब्रेक पे जाने से पहले हमने चर्चा की कैंसर के उपचार के बारे में, मैं विस्तार से जानना चाहूंगा।
देखिए, आपको कहीं भी किसी किस्म की तकलीफ है, चाहे कैंसर से है, चाहे एड्स से है, चाहे गठिए से है, चाहे सांस से है, इनका सबसे असली और लाभदायक प्रभाव है लहसुन प्याज अदरक में। आप लहसुन प्याज अदरक का रस निकालें, चाहे आप शहद में मिला के लें, पानी में मिला के लें, दूध में मिला के लें, चाहे ऐसे ले लें। ये पेट में जाते ही ऐसे काम करता है जैसे माचिस की तिल्ली स्पिरिट को प्रज्वलित कर देती है, ऐसे अंदर जाके फेफड़े का, जिगर का, पैंक्री का, पित्ते का, गुर्दे का, तिल्ली का और दिल की ओवरहालिंग करना शुरू कर देते हैं। यदि हमारे फेफड़े ऑक्सीजन पूरी ले रहे हैं, लीवर की पाचन शक्ति पूरी है, पैंक्री इंसुलिन पूरी बना रही है, पित्ते में तेजाब जितनी मात्रा में चाहिए उतना पूरा है, किडनी फ़िल्टर काम पूरा कर रही है, तिल्ली बनाए वो खून को स्वीकार कर रही है और दिल को ऑक्सीजन मिलके पूरे शरीर में साफ़ खून का भ्रमण पूरा करा रही तो हमें कोई रोग नहीं है। परंतु ये रोग जब फैलेंगे हमें, जब ऑक्सीजन की कमी कम होगी और लीवर की पाचन शक्ति कम होगी। तो इसको सबकी मात्रा को पूर्ण मात्रा में रखने के लिए लहसुन, प्याज, अदरक ये किस्म का अमृत है। आप चाहे किसी भी रोग से ग्रसित हैं, लहसुन, प्याज, अदरक का रस गर्म पानी में, गर्म दूध में या शहद में मिला के आप चाटते हैं तो चाटने के दो सेकंड के अंदर अंदर आपको असर उसका दिखाई पड़ जाता है। जैसे थोड़ी देर के लिए हमने लिया कि हमें कहीं चोट लग गई, चोट लग के वहाँ से खून तो निकला नहीं और वहाँ पे भयंकर दर्द हो रहा है। उस दर्द के मारे हमारे को बेथा परेशानी आ गई। तो हम लहसुन, प्याज, अदरक चाहे तीनों चीज़ें पीसें, चाहे तीनों में से किसी एक चीज़ को पीस करके उसकी चटनी से बना के उस अंग के ऊपर लेप कर देते हैं और उस लेप को किसी चीज़ से बाँध देते हैं। तो 10 या 15 सेकंड के बाद वहाँ पे आपको राहत मिलना शुरू हो जाती है। आधे घंटे में आपको वहाँ सूजन पे किसी किस्म का दर्द नहीं रहता। यदि किसी किस्म का दर्द है तो आप ठीक हो गए। जब आप खोलेंगे तो जो आपकी सूजन थी वो नहीं मिलेगी और जो वहाँ पे खून रुका था, काला पड़ना शुरू हो गया था, वो साफ हो गया। इतना ज़बरदस्त काम है इसका। आज एक अडंबना है कि कई लहसुन, प्याज, अदरक से बहुत नफरत करते हैं। कई कहते हैं कि हम लहसुन प्याज का तो हमने हनुमान का पाठ ले रखा है, हमने दीक्षा ले रखी है, हमारे गुरु ने हमें इनकार कर रखा है। मैं उनसे ये निवेदन करना चाहता हूँ कि लहसुन, प्याज, अदरक ना तो किसी मजहब को बिगाड़ता, ना किसी का धर्म भ्रष्ट करता, ना कोई देवी देवता रुष्ट होता है, जीवन दान देता है। परंतु आप आर्य वेद को छोड़ के एलोपैथिक पे जाए, सुबह उठ के जब आप दांतन कूड़ा करते हैं, जो दांतों में मंजन करते हो क्या है? वो मरे हुए पशुओं की हड्डियों का चूरा जिसमें केमिकल मिला के आपको मालिश करने को दिया जाता है, और इससे आपका धर्म भ्रष्ट नहीं हुआ, इससे आपका कोई देवी देवता रुष्ट नहीं हुआ, क्योंकि ये आपकी आँखों से बाहर बनाया गया, आप इसकी जानकारी नहीं है।
मैं दिल्ली से आया हूँ। मेरे चार साल पहले कंपाउंड फ्रैक्चर हो गया था। जो कंपाउंड फ्रैक्चर होने के बाद, उसके बाद दो साल के बाद फिर से मेरे अंदर प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई। फिर से दोबारा ऑपरेशन कराया, उसके बाद फिर से छः महीने तक फिर ठीक रहा, लेकिन फिर भी इसके अंदर कुछ ना कुछ सूजन या दर्द रहने लग गया। फिर इसी वक्त मेरे फादर ने टीवी पे देखा और फिर मैं टीवी के द्वारा इस जगह पे आया। इस जगह पे आते ही फिर मैंने अपना इधर बाबा को दिखाया, उन्होंने मेरी नब्ज़ देखी, अपना दवाइयाँ लिख के दी और पंद्रह दिन तक मेरे साथ मेरे पट्टी की, टांग की, और उन्हीं पंद्रह दिन के अंदर मेरे को इतना आराम आ गया कि मेरे अंदर जितनी भी दर्द और सूजन जो टांग में थी वो पूरी ख़त्म हो गई। अभी काफ़ी आराम और काफ़ी अच्छा महसूस होता। नहीं, नरमपन तो काफ़ी आ गया, वो जो सूजन थी उससे काफ़ी हार्ड रहने लग गई थी बोन, लेकिन वो जैसी ये पट्टी की है एक हफ्ता दस दिन के बाद ये भी नरम पड़ गई और वो एकदम से बैठ गई है और काफ़ी हद तक ठीक हो गई।
तो आप क्या कहते हैं जो अभी पंद्रह दिन की दवाई खाए कि कितने दिन की दवाई लिया है अभी तक?
अभी मैंने सिर्फ पंद्रह बीस दिन हो गए मेरे को दवाई खाते हुए और इसी में काफ़ी आराम है और, और, और भी ज़्यादा आराम आ रहा है। तो नहीं, डॉक्टरों ने ऐसा कुछ नहीं बोला है, लेकिन जो ऑपरेशन कराया था वो ठीक भी हो गया था उस वक्त, ऐसी प्रॉब्लम नहीं, लेकिन वो फिर भी कुछ चीज़ें ऐसी थी जिसके अंदर वो ज़ख्म बना रहा। खासकर ये चोट टांग पे लगी थी तो इसका इलाज ठीक तरह से हो नहीं हो नहीं पा रहा था, तो फिर ये प्रॉब्लम ऐसी ही रहती थी कंटिन्यूस। उसने बोला था कि ये अपना ये दर्द वैसे भी रहता है, लेकिन उसने बोला छः महीने तक देख लीजिए आप, उसके बाद ये दर्द शायद हट जाए, लेकिन उसके बाद भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फिर फिर मेरे को फिर और दूसरा डॉक्टर देखना पड़ा, फिर मैं उसी के चलते बाबा जी के पास आया।
सबसे ज़्यादा जो आजकल हमारे दांतों में कीड़ा लग रहा है, दांतों में परिया रोग पैदा हो रहा है, इसमें सबसे ज़्यादा then ही हमारे टूथपेस्ट की है। अब जिसको मसूड़ों का कैंसर है, गले का कैंसर है, जीभ का कैंसर है, उसमें सबसे बड़ी then है हमारे मंजन की। जब हम सुबह इन हड्डियों का चूरा मसलते हैं, जिस मंजन को बनाए हुए एक साल हो चुका है, अब जो उसके अंदर केमिकल मिलाए थे उनका जो असर था ख़त्म हो गया। अब वो सिर्फ हड्डियों के अंदर का जो चूरा है अब उसका असर ज़्यादा है। जब आपने इसकी मालिश की और दांतों में मसूड़े में दातन कूड़ा करने के बाद रह गया तो वहीं से आपका वो गलना शुरू हो जाता है।
जैसे तंबाकू खाने वाले के दांतों के मसूड़े गल जाते हैं, जीभ में छाले आ जाते हैं, ऐसे इससे छाले आते हैं और ये कैंसर का रूप धारण कर लेता है। आज गले का कैंसर, फेफड़े का कैंसर, लीवर का कैंसर, किडनी का कैंसर सबसे ज़्यादा फैल रहा है, ये आपकी चीनी और टूथपेस्ट और आर्टिफिशियल खाने और पेप्सी लिमके की देन है। यदि आज हम इन चीज़ों को नेचुरली को छोड़ दें, जैसे महँगी छोड़ी अभी, तो मैं कहता हूँ कि 90% रोग ऐसे समाप्त हो जाएगा। लहसुन, प्याज, अदरक आप 50 ग्राम सुबह, 50 ग्राम शाम को खाने के साथ ही खा लेते हैं सलाद के रूप में, तो भी आपको कभी ज़िंदगी में किसी दवाई खाने की आवश्यकता नहीं। परंतु जब लहसुन, प्याज, अदरक से नफरत करते हैं या इसको भून के खाते हैं तो इससे हमें कोई लाभ नहीं, बल्कि लाभ के बजाय इससे हानि है, क्योंकि इसकी तकसीर बदल जाती है, गर्म हो जाता है। कच्चा लहसुन, प्याज, अदरक तर गर्म है, ये किसी रोग को बढ़ने नहीं देता। हर एक रोग पे ऐसे जैसे चुंबक लोहे को पकड़ता है, ऐसे रोग को काटता है। आज हम किसी भी अंग को लें, किसी भी अंग पे किसी किस्म की सूजन हो रही है या उसमें किसी किस्म का खिंचाव पड़ रहा है, तो एलोपैथिक में हमें या तो सुन करने की गोली खिलाई जाएगी या इंजेक्शन लगाया जाएगा या कोई ऐसा पॉइजन दिया जाएगा जिससे वो सूजन तो रहेगी परंतु वो आपको महसूस नहीं होगी, और उसी से फिर रोग दिन दुगने रातें चौगुनी बढ़ के कैंसर बन रहा है।
बिल्कुल गुरुजी, आपने बताया किस तरीके से गलत खान पान हानिकारक होता है मनुष्य के लिए। आपने असाध्य रोगों के बारे में बताया, आपने दर्शकों का मार्गदर्शन किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
नमस्कार।
तो दोस्तों, आज के कार्यक्रम में इतना ही। अगले अंक में फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।